Hello guys, welcome to English education. Students, आज हम पढ़ेंगे noun के बारे में और अपनी लास्ट टू और थ्री वीडियोस में हम noun के बारे में काफ़ी डिटेल में जान चुके हैं और आज हम पढ़ेंगे number noun के बारे में और हम जानेंगे सिंगुलर फॉर्म, प्लूरल फॉर्म और किस तरह से उन्हें सिंगुलर से प्लूरल में चेंज किया जाता है और कौन-कौन सी कंडीशंस लागू होती हैं और यहाँ पर हम केसेस के बारे में भी जानने वाले हैं। तो वीडियो होने वाली है काफ़ी इन्फॉर्मेटिव, स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। सबसे पहले सिंगुलर noun पढ़ते हैं। तो देखिए सिंगुलर noun, जिस noun से किसी एक, किसी एक वस्तु, व्यक्ति, स्थान आदि का बोध हो उसे हम सिंगुलर noun कहते हैं। जैसे कि टीचर, कार, बुक एक्सेट्रा और भी ऐसे कुछ वर्ड्स हैं। अब जानते हैं प्लूरल noun क्या होता है। तो देखिए यहाँ पर तो सिंगुलर noun में हम किसी एक वस्तु, व्यक्ति, स्थान आदि का बोध होता है हमें, और प्लूरल noun में दो या दो से अधिक वस्तुओं, व्यक्ति, स्थान आदि का बोध होता है। ठीक है, उन्हें कहते हैं हम प्लूरल noun. अब यहाँ पर एग्जाम्पल दिए गए हैं जैसे three teachers, cars, books etcetera, ऐसे कुछ और noun भी हो सकते हैं। तो देखिए किस तरह से हम सिंगुलर से प्लूरल में चेंज करेंगे, क्या-क्या कंडीशंस लागू होती हैं, कैसे हम बिना, बिना रटे हम इनको समझ सकते हैं। तो देखिए दो या दो से अधिक शब्दों को जोड़कर एक नया शब्द बनाया जाए, ठीक है, जिसका अर्थ जोड़े हुए शब्द से अलग होता है। सबसे पहले हम समझ लेंगे, उसे हम कहते हैं कंपाउंड noun. क्या कहते हैं? कंपाउंड noun कहते हैं। कब? जब दो या दो से अधिक शब्दों को जोड़कर एक नया शब्द बनाया जाए जिसका अर्थ जोड़े हुए शब्द से अलग हो, उसे हम कंपाउंड noun कहते हैं। I hope समझ में आ गया होगा। कंपाउंड noun के मेन वर्ड्स में एस जोड़कर उसे प्लूरल बनाया जाता है। तो देखिए यहाँ पर लिखा है कमांडर इन चीफ, तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा? Commanders in chief, brother in law, brothers in law. तो इस तरह से हम इन्हें प्लूरल फॉर्म में चेंज करते हैं। ये सारा कुछ आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। कुछ ऐसे case हैं जिसमें दोनों शब्द, अभी हमने पढ़ा कि दोनों शब्द में एस हमने नहीं लगाया है, कमांडर्स में लगाया है, ब्रदर्स में लगाया है, लेकिन यहाँ पर बताया गया है कि कुछ ऐसे भी केसेस होते हैं जहाँ पर प्लूरल फॉर्म में दोनों शब्दों में एस लगाकर बदलाव किया जाता है। जैसे कि यहाँ पर देखते हैं मैन सर्वेंट, तो यहाँ पर हमने मैन की भी प्लूरल फॉर्म की और सर्वेंट की भी। सर्वेंट के साथ हमने एस लगाया, यहाँ पर ई लगाकर इसे प्लूरल में चेंज कर दिया है। वुमेन डॉक्टर, तो यहाँ पर हमने लिखा वुमेन डॉक्टर।
तो देखिए नेक्स्ट कंडीशन आ जाती है, कुछ सिंगुलर noun ऐसे होते हैं जब हम उन्हें प्लूरल में चेंज करते हैं तो पूरी तरह से परिवर्तन किया जाता है। ऐसा नहीं है कि एस लगा दिया कोई एक दो वर्ड, तो देखिए यहाँ पर पूरी तरह से उन्हें चेंज किया जा रहा है। देख सकते हैं यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। नेक्स्ट देखते हैं नाउन्स जिनके अंत में एफ लगा होता है, उस एफ को हटाकर हम वी ई एस जोड़ देते हैं और उन्हें प्लूरल में चेंज कर देते हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा है ड्राफ्ट, हमने यहाँ पर एफ को हटाया है और वी ई एस ऐड कर दिया है। हैंकरचीफ, ऐसा ही हमने यहाँ पर किया है, एफ को रिमूव किया है और वी ई एस को ऐड कर दिया है। इस तरह से इसकी प्लूरल फॉर्म में बदलाव किया गया है। Noun जिनके अंत में एफ या फिर डबल एफ होता है उसमें हम एस जोड़ देते हैं और प्लूरल फॉर्म बनाते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने एफ को रिमूव करके वी ई एस किया था, यहाँ पर हम एफ को रिमूव एफ को रिमूव नहीं करेंगे, केवल यहाँ पर एस को ऐड कर देंगे। जैसे कुछ वर्ड है बिलीफ, तो हमने यहाँ पर क्या किया है, बिलीफ्स किया है। तो बल्ब, यहाँ पर हमने बल्ब्स कर दिया है। चीफ, सेफ, यहाँ पर हमने सेफ्स कर दिया है। चीफ, तो यहाँ पर हमने एस ऐड कर दिया है, यहाँ पर हमने एफ को रिमूव नहीं किया है। नेक्स्ट पढ़ते हैं, कुछ noun ऐसे होते हैं जिनके अंत में एफ या एफ ई होता है, तो उसमें एफ या एफ ई को हटाकर वी ई एस जोड़ देते हैं, जो अभी हम ऊपर पढ़ चुके हैं। जैसे बीफ, बीफ कर दिया, काफ, काफ्स कर दिया, इस तरह से हम चेंज करते हैं। यदि noun के अंत में वाई और वाई से पहले क्या हो, वोवेल हो, समझ आ गया, वाई आया है और वाई से पहले वोवेल का यूज़ किया गया है, तो सिंगुलर noun में वाई के बाद एस जोड़कर प्लूरल बनाया जाता है। कंडीशन लागू हो गई है क्योंकि वाई आया है और वाई से पहले कोई भी वोवेल वर्ड यूज़ किया गया है। जैसे कि हमने यहाँ पर वर्ड देखा, यहाँ पर वाई का हमने यूज़ किया है लास्ट में और उससे पहले हमने वोवेल देखा, तो यहाँ पर हमने एस ऐड कर दिया। ऐसा ही यहाँ पर है वाई, वाई के पहले वोवेल यानी कि ए वर्ड का, ए लेटर का यूज़ हुआ है, तो यहाँ पर हमने इसको बॉयज़ कर दिया है। तो सभी जगह यही कंडीशन लागू हो रही है, वाई के पहले कोई वोवेल वर्ड यूज़ हो रहा है तो हम वहाँ पर एस का यूज़ करते हैं। तो अभी आपको याद करने की ज़रूरत नहीं होगी। कुछ सिंगुलर noun जिनके अंत में कॉन्सोनेंट वाई हो, ठीक है, अभी भी हमने ऐसा ही पढ़ा है, ठीक है। कुछ सिंगुलर noun जिनके अंत में कॉन्सोनेंट वाई हो और वाई से पहले कॉन्सोनेंट हो, अभी हम ऊपर वोवल देख रहे थे, अभी क्या है, वाई है और वाई से पहले कॉन्सोनेंट ही है, तो वाई को हटाकर आई ई एस जोड़कर प्लूरल बनाते हैं। बहुत ही सिंपल है। अगर वोवल है तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर वोवल को के साथ हम एस का यूज़ करते हैं और अगर कॉन्सोनेंट है वाई से पहले तो हम आई ई एस जोड़ देते हैं। चलिए पढ़ते हैं। यहाँ पर जैसे आर्मी है, वाई लिखा है और वाई से पहले एम लेटर है जो कि एक कॉन्सोनेंट है, इसलिए हमने आई ई एस का यूज़ किया है। सिंगुलर noun जिनके अंत में ओ हो, ठीक है, ऐसे सिंगुलर noun जिनके अंत में ओ लगा हो और ओ से पहले कोई भी कॉन्सोनेंट हो तो उसमें एस या ई एस को जोड़कर प्लूरल बनाया जाता है। काफ़ी इजीली हम समझ पा रहे हैं। तो देखिए अगर किसी भी वर्ड के लास्ट में ओ लेटर हो और ओ से पहले कोई भी कॉन्सोनेंट हो, कोई भी कॉन्सोनेंट, तो हम क्या करते हैं, एस या ई एस से उसे प्लूरल में चेंज करते हैं। यहाँ पर हम कुछ एग्जांपल्स को देख लेते हैं। जैसे बेंजो, तो हमने क्या कर दिया है, बेंजोस एस ऐड कर दिया है। हम यहाँ पर ई एस को ऐड करके भी इसे प्लूरल में बदल सकते हैं। कार्गो, कार्गोज, हम दोनों तरह से इसको चेंज कर पा रहे हैं। आगे देखते हैं सिंगुलर noun जिनके अंत में ओ लगा हो और ओ से पहले कोई कॉन्सोनेंट हो तो उसे हम प्लूरल बदल, हाँ तो बिल्कुल सेम वैसा ही है जो हमने अभी पढ़ा है। देखिए जो ऊपर noun दी गई हैं, ऊपर दिए गए नाउन्स के अलावा ओ से अंत होने वाली कुछ ऐसी noun भी हैं जिनके अंत में केवल ई, केवल एस लगाकर प्लूरल में बदला जाता है। अभी हमने पढ़ा कि यहाँ पर हम क्या यूज़ करते हैं, ई एस का यूज़ करते हैं इन सभी में, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जिनमें केवल हम एस लगाते हैं। देखिए जैसे कि bamboo, bamboos, commando, commando, dew, dues, ठीक है, इस तरह से हम करते हैं। कार्गो, कार्गोज, तो यहाँ पर हमने ई एस का यूज़ नहीं किया है। कुछ सिंगुलर noun जिनके अंत में S, X, Z, C H, S H होता है, उसमें हम ई एस जोड़कर उन्हें प्लूरल बनाते हैं। देखिए यहाँ पर एड्रेस, एड्रेसेस, तो हमने ई एस को ऐड किया है। बोस, बॉसेस, तो इस तरह से bunch, bench, benches, box, boxes, तो हम याद रखेंगे जिनके अंत में एस आ रहा है, एक्स आ रहा है, एच जेड आ रहा है, सी एच आ रहा है, एस एच आ रहा है, तो उनके साथ हम ई एस का यूज़ करते हैं प्लूरल फॉर्म बनाने के लिए। तो देखिए यहाँ पर कुछ noun ऐसे भी दिए गए हैं जिनमें एस होता है, सी एच होता है, एक्स होता है, उसके बावजूद भी हम ई एस जोड़कर उन्हें प्लूरल नहीं बनाते हैं। उनके कुछ एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे कि ओक्स है, हम ऑक्सन बनाते हैं, रेडियस है, हम रेडी बना देते हैं, स्टोमक है, स्टोमक्स बनाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं।
फॉरेन प्लूरल भी प्लूरल भी देखते हैं। ये प्लूरल ऐसे होते हैं जो इंग्लिश, जिनमें इंग्लिश लैंग्वेज का यूज़ नहीं किया जाता है, उन्हें हम इस तरह से चेंज करते हैं, ठीक है। उनमें हम एस ई I S नहीं लगाते, इस तरह से चेंजेस उसमें किए जाते हैं। आगे देखते हैं, देखिए ऐसे noun जिनके सिंगुलर फॉर्म में प्रयोग हुए, एस आई एस को हटाकर S E S E S में बदलते हैं और इज को हटाकर ई एस में बदलते हैं। देखते हैं यहाँ पर जैसे कि एनालिसिस, तो यहाँ पर हमने एस आई एस को रिमूव करके एस ई एस कर दिया है। एक्सिस, यहाँ पर भी हमने आई एस इसको रिमूव करके ई एस कर दिया है। बेसिस, तो यहाँ पर आप अच्छे से पढ़ सकते हैं सभी वर्ड्स को। तो अभी हम जानते हैं case ऑफ noun के बारे में, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो देखिए case of noun, case of noun बताते हैं कैसे कोई noun या प्रोनाउन वाक्य के अन्य शब्दों से संबंधित है, ठीक है। ये चीज़ हमें क्या बताती है, case ऑफ noun हमें बताती है कि कैसे कोई noun या प्रोनाउन अन्य शब्दों से जुड़ा हुआ है। तो देखिए noun, noun को तीन केसों में डिवाइड किया गया है। एक है हमारा सब्जेक्टिव case, objective case और possessive case, ठीक है। सब्जेक्टिव, objective एंड possessive, ये तीन case हैं noun के। तो सबसे पहले हम सब्जेक्टिव case के बारे में जानते हैं। इसे हम Nominative case भी कहते हैं। जब किसी वाक्य में noun या प्रोनाउन को सब्जेक्ट के रूप में प्रयोग किया जाता है, ठीक है, जब किसी noun को वाक्य में सब्जेक्ट के रूप में प्रयोग किया जाए तब वह noun सब्जेक्टिव case कहलाता है। एग्जाम्पल हम देखते हैं, the woman is a, the woman is a singular, ठीक है। तो यहाँ पर वुमेन वर्ड क्या है, सब्जेक्ट के रूप में यूज हुआ है। ये जो noun है हमारा, ये सब्जेक्टिव फॉर्म है, इसकी सब्जेक्टिव case है। प्रियांशु रन्स फास्ट, ठीक है। तो यहाँ पर जो प्रियांशु वर्ड यूज हुआ है वो भी हमारा सब्जेक्टिव यानी कि Nominative case होता है। अब objective case के बारे में जानते हैं। सब्जेक्टिव case को एग्जीक्यूटिव case भी कहा जाता है। जब किसी noun या प्रोनाउन को objective, ठीक है, वो डायरेक्ट भी हो सकती है, इनडायरेक्ट भी हो सकती है, या प्रीपोजिशन के objective के रूप में प्रयोग किया जाता है, तब वह noun objective case कहलाता है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे objective case कब होता है, जब किसी noun या प्रोनाउन को objective के रूप में, चाहे वो डायरेक्ट objective हो, इनडायरेक्ट हो, प्रीपोजिशन के objective के रूप में प्रयोग किया जाता है, तब वो noun objective case कहलाता है। जैसे कि प्रियंका ड्रैंक चॉकलेट से, ठीक है, तो ये जो चॉकलेट है ये क्या है? ऑब्जेक्ट है, ठीक है, एक ऑब्जेक्ट है, ये हो गया हमारा objective case. My father gave me his car, ठीक है, कार क्या है? एक ऑब्जेक्ट है, ये एक objective case है। The cat jumped over the table, ठीक है, तो ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट, तो ये यहाँ पर आता है हमारा objective case. अब देख लेते हैं possessive case को हम टेनेटिव case के नाम से भी जानते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने जाना सब्जेक्टिव case को का दूसरा नाम क्या होता है, objective case का दूसरा नाम क्या होता है और सब्जेक्टिव case का दूसरा नाम क्या होता है। तो देखिए इसे हम जेनेटिव case के नाम से भी जानते हैं। जब कोई noun या प्रोनाउन किसी दूसरे noun या प्रोनाउन के साथ रिलेशनशिप ओनरशिप दर्शाता है तब वह noun possessive case कहलाता है, ठीक है। तो देखिए जब कोई noun या प्रोनाउन दूसरे noun या प्रोनाउन के साथ संबंध यानी कि रिलेशनशिप, अधिकार, ओनरशिप दर्शाता है तब वह noun possessive case कहलाता है। तो देखिए यहाँ पर हम जानते हैं तीन possessive case का यहाँ पर प्रयोग किया गया है, किस तरह से हम उन्हें यूज़ करेंगे। तो देखिए अपोस्ट्रॉफी प्लस एस, ठीक है, यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया अपोस्ट्रॉफी प्लस एस का। तो यहाँ पर हमने सिस्टर, उसके बाद हमने अपोस्ट्रॉफी यूज़ किया, उसके बाद हमने एस का यूज़ किया, तो यहाँ पर हो गया हमारा अपोस्ट्रॉफी प्लस एस के साथ। दूसरा हो जाता है अपोस्ट्रॉफी, पहले हम मार्क करेंगे फिर अपोस्ट्रॉफी लगाएंगे, जैसे कि यहाँ पर हो गया गर्ल्स, ठीक। फिर देखिए ऑफ के द्वारा, ऑफ का भी हम यूज़ करते हैं कभी-कभी पोजेशन शो करने के लिए, जैसे कि the roof of the house is decorated with the plants and flowers. तो यहाँ पर जो ऑफ वर्ड यूज़ किया गया है वो possessive case में आ जाता है। तो यहाँ पर हमने देखा कि तीन तरह से हम possessive case को यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हम अपोस्ट्रॉफी लगाएंगे, फिर हम एस लगाएंगे। फिर ऐसा भी होता है कई बार कि हम वर्ड के लास्ट में हम अपोस्ट्रॉफी का यूज़ करते हैं अगर एस पहले से यूज़ किया गया है, और ऑफ का प्रयोग करके भी हम अपोस्ट्रॉफी का यूज़ करते हैं, possessive का यूज़ करते हैं। तो देखिए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट रूल दिए गए हैं इसके बारे में। Nominative case, possessive प्रोनाउन और possessive एडजेक्टिव, इनमें हम डिफरेंस समझेंगे। तो देखिए Nominative case में क्या आ जाता है, जो सब्जेक्टिव फॉर्म होती है, ये हम सिंपली समझ सकते हैं, जैसे कि आई, we, you, he, सी। तो इन्हें हम किस तरह से possessive में चेंज करेंगे, possessive प्रोनाउन में, यहीं से हम डिफरेंस समझ कर चलेंगे। तो possessive प्रोनाउन में इनकी फॉर्म होगी mine, ours, yours, his, hers, theirs etcetera. और possessive एडजेक्टिव क्या होगी, my, our, your, his, her, its, their etcetera, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर रूल number वन दिया गया है, अपोस्ट्रॉफी प्लस एस का प्रयोग सिंगुलर noun के साथ होता है, ठीक है। पहले हम अपोस्ट्रॉफी लगाएंगे फिर एस लगाएंगे, ऐसा होता है सिंगुलर प्रोनाउन के साथ, जैसे कि यहाँ पर दिए गए हैं दो एग्जाम्पल, ठीक है। मीता क्या है, सिंगुलर noun है, तो हमने पहले क्या किया, अपोस्ट्रॉफी लगाया, उसके बाद हमने एस का यूज़ किया है। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए इन्होंने बताया कि यहाँ पर हम possessive ऑफ का प्रयोग भी करके इस सेंटेंस को बना सकते हैं, ठीक है। जैसे कि brother of Meeta to sister of Manisha, इस तरह से भी हम यूज़ कर सकते हैं। रूल number टू क्या कहता है, लिविंग थिंग का पोजेशन नॉन लिविंग थिंग के साथ व्यक्त करने के लिए हम किस तरह से यूज़ करेंगे। देखिए Kavita's watch is very expensive, ठीक है। लिविंग थिंग के लिए भी हम इस तरह से यूज़ करते हैं, वर्ड लिखते हैं उसके बाद अपोस्ट्रॉफी और फिर एस का यूज़ करते हैं। आगे देखते हैं, यदि किसी प्लूरल noun के अंत में एस या ई एस का प्रयोग किया गया हो तब अपोस्ट्रॉफी हम लगाते हैं, यानी कि अपोस्ट्रॉफी लगाकर एस न लगाकर हम क्या करते हैं, केवल अपोस्ट्रॉफी का यूज़ करते हैं क्योंकि एस उसमें ऑलरेडी लिखा होता है। यहाँ पर हम एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे डॉक्टर्स लिखा हुआ है, उसके बाद हमने अपोस्ट्रॉफी का यूज़ किया है, ठीक है। टीचर्स लिखा हुआ है तो यहाँ पर हमने अपोस्ट्रॉफी का यूज़ उसके बाद किया है क्योंकि एस ऑलरेडी उसमें लगा हुआ है। Boys are not allowed in girls hostel, तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल और दिया गया है गर्ल्स हॉस्टल। तब सबसे पहले हमने हमारे वर्ड में ऑलरेडी एस लगा हुआ है इसलिए हमने अपोस्ट्रॉफी को बाद में यूज़ किया है। रूल number फोर कहता है जब किसी noun के अंत में ही सिंग साउंड आता है तब अपोस्ट्रॉफी के बाद एस का प्रयोग नहीं किया जाता है, ठीक है। तो एस के बाद अपोस्ट्रॉफी का प्रयोग नहीं किया जाता है, बल्कि एस, एस के बाद अपोस्ट्रॉफी का प्रयोग नहीं किया जाता है, ठीक है। हम्म। देखिए क्योंकि यहाँ पर बी एस की साउंड प्रोड्यूस हो रही है तो यहाँ पे हमने लिखा for Jesus sake, for Venus beauty, John's bag, क्योंकि एस की साउंड, की साउंड पहले से ही आ रही है इसलिए हमने केवल यहाँ पर अपोस्ट्रॉफी का यूज़ किया है। यहाँ पर आपको एग्जाम्पल दिख जाते हैं, आप ध्यान से पढ़ सकते हैं। रूल number फाइव कहता है कुछ शब्दों के बाद अपोस्ट्रॉफी प्लस एस का प्रयोग किया जा सकता है यदि noun के अंत में ही सिंग साउंड ना आए, जैसे कि God sake, heaven sake, for mercy sake. तो यहाँ पर हीजिंग साउंड नहीं आ रही है, इसलिए हमने अपोस्ट्रॉफी लगाकर एस का यूज़ किया है। देखते हैं रूल number सिक्स को। कुछ फ्रेजेस में एस, ठीक है, अपोस्ट्रॉफी फिर एस या फिर एस फिर अपोस्ट्रॉफी, किसी का भी प्रयोग नहीं किया जाता है। For example for fashion sake, for brevity sake, तो यहाँ पर ना तो हमने अपोस्ट्रॉफी एस का यूज़ किया है, ना हमने एस अपोस्ट्रॉफी का यूज़ किया है। आगे देखते हैं possessive pronoun mine, his, yours, hers, yours, the ours, theirs के साथ हम अपोस्ट्रॉफी का प्रयोग नहीं करते हैं। जैसे कि योर्स फेथफुली एप्लीकेशन में आपने लिखा देखा होगा, वहाँ पर हम अपोस्ट्रॉफी का यूज़ नहीं करते हैं। Your sincerely, your truly etcetera है तो ये possession pronoun, possessive, possession show करते हैं, possessive प्रोनाउन है, बट यहाँ पर हम अपोस्ट्रॉफी का यूज़ नहीं करते, अपोस्ट्रॉफी एस का यूज़ भी नहीं करते और हम एस लगाकर अपोस्ट्रॉफी भी नहीं लगाते हैं। आई होप टॉपिक आपको क्लियर हुआ होगा। गले में थोड़ी प्रॉब्लम है बट मैंने आपको क्लियरली समझाने की कोशिश की है। वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें और लास्ट के कुछ वीडियोस का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। noun को क्लियर करने के लिए हमने आपको पूरे अच्छे से समझाने की कोशिश की है। लास्ट वीडियो में हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट कलेक्टिव noun के कुछ एग्जाम्पल्स भी दिए हैं जिन्हें आप लिस्ट बनाकर रख सकते हैं। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए bye bye and take care.